नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक है कि लड़का और लड़की अगर घर से भाग जाएं उसके बाद से पुलिस कौन से सेक्शन में एफआईआर रजिस्टर्ड करती है और वो पूरा प्रोसेस एफआईआर लिखने, स्टेटमेंट देने, इन सब का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, सेक्शन वाइज बताऊंगा। मैं आपसे कहूंगा कि इस वीडियो में आप शुरू से एंड तक बने रहिए ताकि प्रोटेक्शन, एफआईआर या लव मैरिज से रिलेटेड कोई भी इंक्वायरी आपके मन में हो तो वो सब क्लियर हो सके। सबसे पहली बात तो मैं ये बताऊं कि लड़का या लड़की कोई भी जो जब घर से भाग जाए या कोई भी व्यक्ति जो घर से चला जाए और उसके बारे में कोई सूचना ना हो तो हर सिटीजन के पास ये अधिकार है कि वो पुलिस थाने में जाएंगे और गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करा सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि थाने में जाएंगे, जाके बताएंगे, वो लड़के की भी फैमिली जा सकती है, लड़की की भी फैमिली जा सकती है और ये बताएंगे कि भाई मिसिंग है, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, ऐसे करके गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करा सकते हैं। और जैसे ही गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज होता है उससे 48 से 72 घंटे के बाद वो एफआईआर में कन्वर्ट हो सकता है, अगर कुछ ऐसा इंफॉर्मेशन मिल जाए जिससे लगे कि सचमुच कोई अपराध हो गया है या कोई भी इंफॉर्मेशन ना मिले तो भी स्टेटमेंट के बेसिस पे, पेरेंट्स के स्टेटमेंट के बेसिस पे एफआईआर रजिस्टर्ड हो सकता है। अब सवाल यह है कि मान लीजिए लड़का और लड़की घर से भाग गए, भाग के जाने के बाद से गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर ली गई या फिर गुमशुदगी की रिपोर्ट ना भी दर्ज हुई हो तो भी अगर कोई व्यक्ति जाए और सीधे सीधे ये आरोप लगाए कि ये लड़का मेरी बेटी को बहला फुसला के लेके चला गया है, तो भी पुलिस जो है गुमशुदगी का ही रिपोर्ट दर्ज करती है। पुलिस ये कहती है कि आपको मालूम है वो गुमशुदा नहीं है, वो कहीं छिप, वो कहाँ गया ये गुमशुदा नहीं बोल सकते। आपको पता है कि उस व्यक्ति को ये लड़का, आपकी बेटी को ये लड़का लेकर के गया है और इस इस पर्पस के लिए लेकर के गया है। तो फिर भी पुलिस वेट करती है 48 से 72 घंटे तक, उसके बाद ही एफआईआर रजिस्टर्ड करती है। इन एनी केस, चाहे गुमशुदगी का एफआईआर रजिस्टर्ड हुआ हो, गुमशुदगी में कंप्लेंट रजिस्टर्ड हुआ हो या एफआईआर रजिस्टर्ड हुआ हो, किसी भी केस में पुलिस पहले वेट करती है, उसके बाद से एफआईआर रजिस्टर्ड करती है। तो सवाल यह है कि किस सेक्शन में एफआईआर रजिस्टर्ड करती है। सबसे पहला सेक्शन जो पुलिस यूज करती है वो आईपीसी का सेक्शन 366 है, जिसमें किडनैपिंग, किडनैपिंग या एबडक्टिंग और including women to compel her, whoever kidnaps or abduct any women with intent that she may be compelled or knowing, knowing it to be likely that she will be compelled to marry any person against her will or in order that she may be forced or seduced to illicit intercourse or knowing it to be likely that she will be forced or seduced illicit intercourse। मतलब यह है कि अगर किसी महिला को बहला फुसला करके उससे शादी किया जाए या उसके साथ शारीरिक संबंध स्थापित किया जाए तो आईपीसी का सेक्शन 366 ये कहता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो इसमें एफआईआर रजिस्टर्ड हो सकता है। आप इस पे ध्यान दीजिएगा कि ये कहा जा रहा है बहला फुसला के। बहलाया फुसलाया कैसे जा सकता है? एक बालिग को वो साबित करना पड़ेगा। तो बहला फुसला के हुआ या कैसे हुआ ये बाद में जांच का विषय है, लेकिन पहले यही आरोप पेरेंट्स लगाते हैं और इसके बेसिस पे 366 में एफआईआर रजिस्टर्ड हो जाता है। एक दूसरा सेक्शन जो सब लोग जानते हैं वो आईपीसी का सेक्शन 376 का है, यानी रेप का है, जिसमें बताया जाता है कि भाई कोई रिलेशनशिप नहीं था, कोई शादी के लिए लेकर के नहीं गया है, केवल और केवल इंटेंट जो है वो रेप करने का है, जबरदस्ती शारीरिक संबंध बनाने का है। तो एक ये भी सेक्शन 376 का है जो लगाया जाता है। एक और आ, सेक्शन लगाया जाए तो आईपीसी का सेक्शन है जिसमें रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट के लिए लगा दिया जाता है, जिससे कि जबरदस्ती किसी ने किसी को बंधक बना लिया हो। ये भी एक सेक्शन होता है जिसमें एफआईआर रजिस्टर्ड किया जाता है और उसके बाद से पुलिस परेशान करती है। अब मान लीजिए कि ये एफआईआर रजिस्टर्ड हो गया है, इन सेक्शन में एफआईआर रजिस्टर्ड हो गया। पहले क्या हुआ, गुमशुदगी का रिपोर्ट हुआ, उसके बाद से एफआईआर हो गया। नॉर्मली अगर कोई भी कपल लव मैरिज करते हैं तो वो घर से निकलेंगे, घर से निकलने के बाद से पहले आर्य समाज में या अपने रिचुअल के हिसाब से शादी करेंगे, फिर कोर्ट में रजिस्टर्ड करेंगे, सेम डे सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो 48 से 72 घंटा होने से पहले वो मैरिड होते हैं, लीगली हस्बैंड एंड वाइफ होते हैं। तो अगर इन सेक्शन में फिर भी एफआईआर हो गया हो तो उसकी वैल्यू नहीं होती है। लेकिन आप मैरिड हो, पुलिस को ये कैसे पता चलेगा? इसके लिए जरूरी होता है कि आप ऑफिशियली पुलिस को इंटीमेशन लेटर भेजें, ये बहुत जरूरी चीज होता है। और क्योंकि एफआईआर रजिस्टर्ड हो जाता है तो उसको पुलिस अपने आप भी नहीं खत्म कर सकती। पुलिस एफआईआर को खत्म करने के लिए कोर्ट जाएगी और कोर्ट में पूरा इंसिडेंट देखा जाएगा कि आप घर से कब गए थे, फिर आपने शादी कब किया, पुलिस को आपने इन्फॉर्म किया या नहीं किया, ये सब कुछ देखा जाता है, तब जाकर के केस खारिज होता है। तो इन पूरे प्रोसेस के लिए इंटीमेशन लेटर बहुत एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है। उसके बाद जरूरी पड़ता है 161 का स्टेटमेंट। पुलिस 161 का स्टेटमेंट लेना चाहती है, यानी पुलिस ऑफिसर के सामने crpc 161 के अंतर्गत हम जो भी स्टेटमेंट दे, देते हैं उसको बोला जाता है statement before police officer under CrPC 161। तो ये तब होता है जब आप पुलिस के सामने अपना बयान देते हैं। इसी बयान के आधार पर police case को इन्वेस्टिगेट करती है या क्लोज करती है। इसके अलावा पुलिस को अगर लगे कि 164 का भी स्टेटमेंट लेना जरूरी है तो पुलिस आपको मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश करेगी, यानी कोई न्यायिक दंडाधिकारी के सामने पे, पेश करेगी और वहां पे आपका स्टेटमेंट होगा और उसके आधार पे केस पे फर्दर जो उसको एक्शन लेना होगा वो लेती है। अब क्या होता है, मान लीजिए आपको सूचना मिली कि आपने इंटीमेशन भिजवा दिया था, फिर भी पैसे खिला के एफआईआर रजिस्टर्ड हो गए हैं, तो अब जाने में डर लगता है पुलिस थाने। क्यों? क्योंकि हो सकता है स्टेटमेंट लेने के नाम पे या किसी भी बहाने से या फिर किसी भी रीजन से पुलिस गिरफ्तार करने की धमकी ना देने लगे। अगर ऐसा कोई सिचुएशन होता है, इससे बचने के लिए हम हाई कोर्ट में जाते हैं और वहां से प्रोटेक्शन ऑर्डर लेते हैं, जिसमें हाई कोर्ट ये रोक लगा देती है कि आप गिरफ्तार नहीं कर सकते कपल कपल को। मतलब जब कपल जाएंगे एक के बयान के लिए, एक सौ इकसठ के बयान के लिए, तो वो बयान आराम से लेना पड़ेगा, गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस होता है, जिस प्रोसेस के मुताबिक अगर लड़का और लड़की घर से भाग जाए तो पुलिस डील करती है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए और जानकारी चाहिए तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। मैरिज करना हो, कोर्ट मैरिज करना हो तो आप हमारे helpline number double eight double zero triple four triple five पर भी कॉल कर सकते हैं। हमारी website lead India dot law पर विजिट कर सकते हैं और विजिट करके पूरा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसको लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.